खुश यामदीद आज हम आपको बताने जा रहे हैं सैविनेट से सिंपल आइडियास पर खासी का फोरी इलाज लेसन और शेहद की मदद से बहुत ही अहसान और मुनफरिद अंदास का टोटकर जो जटपट काम करेगा आपने करना यह है बस लसन और शेहद लेना है लसन जो है देसी लसन होना चाहिए बड़ा वाला लसन नहीं छोटा लसन ठीके देसी लसन के हम चार दाने लेंगे चार दाने लेने के बाद हम उसको एक एक करके सुई में फिर हो देंगे बारिक से सुई ले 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 बड़ी सु इसको चूले पर जलाएंगे, इसको हम पूरा कोईले की तरह काला कर लेंगे जला जला के, ठीक है? यह अपने लस्टन ले आप हमारे यहां पर रोशनी कम है, तो इसलिए आपको सही से नज़र नहीं आएगा, अब उसको चूले पर जला जला दे कि जला दिया, ऐसे ही करके हम चारो लसन को अच्छे तरीके से खुब जला देंगे यह हमने चारो लसन पूरे जला दिये बिल्कुल कोईला बन गई है न अब इसको हमें चमच की मदद से पीसेंगे बिल्कुल इसका न वो बनाएंगे चूरा सा राख सी बनाएंगे ठीक है जितने ज़्यादे लसन अच्छे जले में उतना ज़्यादा यह बेस्ट होगा ठीक है हम इसको अच्छे तरह चमच से मेश कर देंगे करते रहेंगे ठीक है और इसी दुरान यह आगे हमारी रोक वर्ल्ल गेमर्स जोनों ने हमारी वीडियो को कऱे से मिम्हें है कर देंगे मि इस लुवेज जबते हैं जबते हिल्यादे एक नहींजनों इसके स्लेड़ान चाहें जबते हैं तो वो भी कर सकते हैं अब हम एक चम्म शेहद लेके मिला देंगे ठीक है एक चम्म शेहद लेके हम इसमें मिला देंगे इसमें शेहद मिला देंगे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे ठीक है बिल्कुल यही एक जान हो जाए अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर देंगे वीडियो को लाइक झरूर करेंगेगा कमेंट भी जरूर करेंगा और प्लीज शेयर जरूर करेंगा और सब्सक्राइब तो लाजिम करने आपने ठीकर और यह ट्राय करके देखे हैं, बहुत अच्छा है, यह तूटका नसे कासी में 4 एराम आता है क्यूंकि मैंने खुध अजमाया हुआ ही थूटका ठीक है हम यह बच्चों को भी दे सकते हैं, चेह महिने के बाद से बच्चों को भी स्टाइट कर सकते हैं बच्चों को दिन में दो दफ़ा चटाना है इसको और बड़े तीन से चार दफ़ा हलका से लेकर चाट सकते हैं ठीक है खासी का फोर ही लाज़े जो खासी जो विला धड़क शुरू नहीं हो जाती जो बन नहीं होती ही उस खासी के लिए बहुत ही इजी और हर घर में शेहद होता है हर घर में लेसन होता देशी लेसन लेना आपने चोटा वाला तो